Hello everyone, welcome to the cloud interpretation. आज मैं आप लोगों को यूमी सेल का एपिसोड 6 एक्सप्लेन करूंगी। So without wasting further time, let's march towards the episode. जिस समय वोंगू ने यूमी को केक दिया था, वोंगू के cells भी उतने ही नर्वस हो रहे थे जितने यूमी के cells नर्वस थे। वोंगू के cells को भी लग रहा था कि यूमी उससे ब्रेकअप कर लेंगी, पर जैसे ही उन लोगों ने यूमी को अपने सामने देखा, उनकी सारी झिझक और हिचकिचाहट दूर हो गई। आखिर यूमी वोंगू के एक्सप्लेनेशन के बाद मुस्कुरा जो रही थी। यूमी वोंगू को उसके घर के अंदर इनवाइट करती है और वोंगू भी इस बात से बहुत खुश होता है। वोंगू तो ये तक सोच लेता है कि वो यूमी के घर के अंदर कदम रखते से ही उसे पीछे से हग करेगा, पर इससे पहले कि वोंगू यूमी के घर के अंदर कदम रखता, वोंगू सिटी में इंटेस्टाइन सेल अनाउंसमेंट करते हैं कि वोंगू का पेट खराब हो चुका है और बहुत जल्द उसे वॉशरूम का यूज करना पड़ेगा। पेट खराब होने के बावजूद वोंगू यूमी के घर के अंदर जाता है। आखिर यूमी उसे इतना फोर्स जो कर रही थी। वोंगू जैसे तैसे अपनी पॉटी रोक कर यूमी के घर के अंदर बैठने की कोशिश करता है, पर उसके बदमाश इंटेस्टाइन सेल उसे चैन से 2 मिनट भी बैठने नहीं देते। वोंगू सोचता भी कि वो यूमी की केक कट करने के बाद वॉशरूम के लिए भाग जाएंगे, पर उसके बदमाश सेल उतनी देर भी नहीं रुकते और वोंगू को बर्थडे सॉन्ग छोड़कर बीच में ही वॉशरूम की तरफ भागना पड़ता है। वोंगू का मिशन क्लियर होने के बाद उसे इस बात का पछतावा हो रहा था कि ये उसने अपनी गर्लफ्रेंड के घर पर क्या कर दिया। दरवाजे के बाहर से यूमी भी वोंगू से पूछती उसकी तबीयत ठीक तो है ना, तो वोंगू हाँ में जवाब देता है। वोंगू जैसे तैसे अपने आप को संभालता है और फ्लश का बटन दबाता है, पर बदकिस्मती से यूमी के घर का फ्लश काम नहीं कर रहा था और कमोड चोक हो चुका था। बाहर खड़ी यूमी को भी इसी बात की चिंता हो रही थी कि इतनी देर से वोंगू अकेले वॉशरूम में क्या कर रहा है। यूमी अपना कान वॉशरूम के दरवाजे पर लगा ही रही होती है कि तभी वोंगू दरवाजा खोलता है और यूमी से प्लंजर मांगता है ताकि वो वॉशरूम को अनक्लॉक्ड कर सके। प्लंजर देते हुए यूमी वोंगू से कहती भी है कि मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए, पर वोंगू यूमी को अंदर घुसने ही नहीं देता। बहुत बार कोशिश करने के बाद भी यूमी का प्लंजर काम ही नहीं करता, उल्टा कमोड के अंदर की सारी चीजें बाहर आने लगती है। इतना भयानक नजारा देख वोंगू डर जाता है और उसके cells तो डिप्रेस्ड हो जाते हैं और ये सोचने लगते हैं कि केक देकर वोंगू को वापस घर चला जाना चाहिए था। इससे पहले कि वर्क सेल इस गम से उभर पाता, उसे इंटेस्टाइन सेल का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि उन्हें फिर से एक और बार अपना प्रेशर रिलीज करना होगा। ये बात सुनते ही वर्क सेल पागल सा हो जाता है और उससे कहता भी है कि तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी गर्लफ्रेंड के घर पर इतनी बार पॉटी करते हुए। इंटेस्टाइन सेल वर्क सेल को समझाने की कोशिश भी करता है कि ये सब चीजें तो नेचुरल होती है और वो तो सिर्फ एक जरिया है ताकि ये सारी चीजें बाहर आ सके। यूमी का कमोड जब साफ नहीं होता तो वोंगू गुस्से में अजीब अजीब सी आवाजें निकालने लगता है।
बाहर बैठी yumi को भी समझ नहीं आ रहा था कि अंदर वोंगू कर क्या रहा है। थोड़ी देर बाद जैसे ही वोंगू बाहर आता है, yumi उससे पूछती है कि उसकी तबीयत ठीक तो है ना, तो वोंगू सिर हिलाते हुए हाँ में जवाब देता है। वोंगू जिद करता है कि उसे घर जाना है, पर yumi उससे कहती है कि तुम्हारा पेट खराब है और ऐसी हालत में तुम्हें अपने घर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि रास्ते में भी तो तुम्हारी तबीयत खराब हो सकती है। yumi की ज्यादा फोर्स करने पर वोंगू मान जाता है और yumi वोंगू का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखती है। साथ में yumi वोंगू को ये भी बताती है कि जब उसका पेट खराब हुआ करता था तब उसकी नानी जी उसे यही काढ़ा पिलाया करती थी जो उसने इस वक्त वोंगू को दिया था। yumi को अपनी इतनी कद्र करता देख वोंगू स्माइल करने लगता है। अगली सुबह वोंगू जैसी अपनी नींद से जागता है, yumi को अपने बगल में सोता देख उसे yumi पर प्यार आने लगता है। थोड़ी देर बाद ब्रेकफास्ट करते वक्त yumi और वोंगू डिसाइड करते हैं कि वो दोनों इस वीकेंड एक ट्रिप पर जाएंगे। yumi और वोंगू की नजदीकियां देख वोंगू का वर्क सेल इंटेस्टाइन सेल को thank you बोलता है, क्योंकि उसी की वजह से yumi का अटेंशन जो मिला था वोंगू को। ऑफिस में पहुंचकर yumi अपनी ट्रिप के बारे में अपनी फ्रेंड को बताती है जो कि उसकी कलीग भी थी। yumi की फ्रेंड उससे पूछती भी है कि तुम्हें ट्रिप पर गए हुए बहुत समय हो गया है ना, तो yumi बताती है कि लास्ट ट्रिप पर वो 2 साल पहले गई थी। साथ ही साथ yumi अपनी फ्रेंड को ये भी बताती है कि जब से उसका ब्रेकअप हुआ था तब से उसकी बाहर घूमने की इच्छा ही कहीं खो सी गई थी। पर yumi सिटी में हमें पता चलता है कि yumi को बाहर घूमने की इच्छा इसलिए नहीं होती थी क्योंकि yumi की ट्रैवल सेल की डेथ हो चुकी थी। इस बात से हमें एक और बात पता चलती कि yumi सिटी में एक ग्रेवयार्ड भी है। मरने से पहले ट्रैवल सेल ने वर्क सेल को बताया था कि उसका एक ही सपना है कि yumi फिर से अपने बॉयफ्रेंड के साथ एक अच्छी ट्रिप पर जाए। अब ट्रैवल सेल तो जिंदा नहीं थी, पर वर्क सेल को पता था कि ट्रैवल सेल का एक ही सपना था और उसी सपने को पूरा करने के लिए वर्क सेल yumi सिटी के हर एक सेल से जाकर पूछता है कि वो वोंगू के साथ ट्रिप पर क्या क्या करना चाहते हैं। सभी सेल्स के मासूम से सपने थे, जैसे कि ब्यूटी सेल वोंगू के साथ स्किन केयर डे बिताना चाहती थी और इमोशनल सेल वोंगू के साथ नंगे पैर बीच पर वॉक करना चाहती थी और हंगर सेल ट्रिप पर अलग अलग तरीके का खाना ट्राई करना चाहता था। इन सभी के सपनों पर पानी फेरते हुए लस्ट सेल कहता है कि इन सब के सपने तभी पूरे होंगे ना जब yumi और वोंगू कमरे से बाहर आएंगे। yumi इस सब के बारे में सोच ही रही थी कि तभी उसे वोंगू का कॉल आता है और वोंगू उसे बताता है कि उसकी अभी एक अर्जेंट मीटिंग है तो वो होटल के रिजर्वेशंस नहीं कर पाएगा, तो होटल के रिजर्वेशंस yumi को ही करने होंगे। yumi वोंगू की दिए इस टास्क को एक्सेप्ट कर लेती है। थोड़ी देर बाद रिजर्वेशंस ओपन होने पर yumi जैसे ही होटल स्टाफ को कॉल करती है, होटल स्टाफ yumi से पूछते हैं कि उसे कैसा रूम चाहिए। yumi बताती है कि उसे अपने रूम में ओशन व्यू और डबल बेड चाहिए। जिस डेट पर yumi को रूम बुक करना था उस डेट पर डबल बेडरूम अवेलेबल नहीं थे। होटल स्टाफ yumi से कहती भी है कि उसे ओशन व्यू वाला रूम तो मिल जाएगा पर डबल बेड की जगह उसे 2 अलग अलग बेड्स मिलेंगे। वर्क सेल और बाकी सभी cells को ये रूम ठीक लग रहा था, पर तभी लस्ट सेल आकर yumi और उसके सेल से कहता है कि ये कपल ट्रिप है और कपल ट्रिप पर तो कपल साथ में ही सोते हैं ना। लस्ट सेल की बात मानकर yumi होटल स्टाफ से पूछती है कि ओशन व्यू वाला रूम छोड़ के क्या कोई और रूम अवेलेबल है जिसमें कि डबल बेड हो।
Yumi की इस बात को सुनकर होटल स्टाफ बताती है कि डबल बेड वाला रूम अवेलेबल तो है, पर उसके सामने पार्किंग लॉट है। अब पार्किंग लॉट वाला व्यू इमोशनल सेल को मंजूर नहीं था। यूमी होटल स्टाफ से पूछती भी है कि क्या उसे सिर्फ इन्हीं दो चॉइसेस में से रूम सिलेक्ट करना होगा। थोड़ा सोचने के बाद होटल स्टाफ यूमी को बताती है कि उनके पास एक ऐसा रूम है जिसमें डबल बेड भी है और ओशन व्यू भी, पर उस रूम का बाथरूम ग्लास वॉल से बना हुआ है। ये बात सुनते ही लस्ट सेल तो जैसे उस रूम के पीछे पागल ही हो जाता है और इमोशन सेल को भी इस रूम से कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि उसे ओशन व्यू जो मिल रहा था। पर तभी उन दोनों के इरादों पर पानी फेरते हुए वहां पर संस्कारी सेल आ जाती है और सभी सेल से कहती कि शादी के पहले एक लड़की और एक लड़का साथ में नहीं रह सकते। संस्कारी सेल का तो ये कहना था कि यूमी को वोंगू और उसका कमरा अलग अलग बुक करना चाहिए। यूमी भी संस्कारी सेल की बातों में आ जाती है और होटल स्टाफ से कहती है कि वो इस बारे में उन्हें बाद में कॉल करके बताएंगी। यूमी सोचती है कि वो वोंगू को कॉल करके रूम्स के बारे में पूछ लेगी, पर वोंगू यूमी का फोन नहीं उठाता है क्योंकि वो प्रेजेंटेशन में बिजी जो था। थोड़े समय बाद जब यूमी को कुछ भी नहीं समझ आता तो वो वापस से होटल कॉल करके स्टाफ से कहती है कि उसे ओशन व्यू वाला ट्विन बेड वाला रूम चाहिए, पर होटल स्टाफ यूमी को बताती है कि वो रूम कुछ ही मिनटों पहले किसी ने बुक कर लिया और अब बस दो ही रूम बचे हैं। इससे पहले कि कोई और ओशन व्यू वाला रूम बुक करता, यूमी जोर जोर से चिल्लाने लगती है कि उसे वही ओशन व्यू वाला रूम चाहिए जिसमें कि ग्लास बाथरूम है। यूमी के कलीग्स भी ये सारी बातें सुन लेते हैं और यूमी को घूरने लगते हैं। जब यूमी के कलीग्स उससे पूछते कि वो किस बारे में बात कर रही है तो यूमी बहाना बनाने लगती है कि वो अपने घर का बाथरूम फिक्स करवा रही है। बाहर आकर यूमी होटल स्टाफ से कहती है कि उसे ओशन व्यू वाला ग्लास बाथरूम ही चाहिए जिसमें डबल बेड है। यूमी की फ्रेंड ये बात सुनने लगती है और वो भी ब्लश करती है। यूमी सिटी में लस्ट सेल संस्कारी सेल को चिढ़ाने लगता है जो कि पहले से ही आग बबूला हो रही थी। ट्रिप वाले दिन यूमी वोंगू को बताने वाली होती है कि उसने ग्लास बाथरूम वाला रूम बुक किया है, पर इससे पहले कि यूमी वोंगू से कुछ कह पाती, वोंगू ही कहने लगता है कि उसने सुना है कि जिस होटल में वो लोग जा रही है वहां पर एक ग्लास बाथरूम वाला रूम भी है। साथ ही साथ वोंगू ये भी कहता है कि उसे ऐसे लोगों से बहुत चिढ़ है जो कि ऐसे बाथरूम वाला रूम यूज करते हैं क्योंकि वो लोग बहुत बड़े परवर्ट होते हैं। ये बात सुनते यूमी के तो होश ही उड़ जाते हैं और वो सोचने लगती कि ये रूम बुक करके उसने अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है। पूरे रास्ते यूमी बस इसी बारे में सोच रही थी कि अगर वोंगू को पता चल गया कि उसने ग्लास बाथरूम वाला रूम बुक किया है तो वोंगू यूमी को ठरकी समझेगा। थोड़ी देर बाद वोंगू जैसी कार से बाहर जाता है कुछ स्नैक्स लेने के लिए, यूमी जल्द से जल्द उसी होटल में कॉल करती जहां पर उसने रूम बुक किए थे। पर कॉल करने पर भी यूमी को पता चलता है कि उस होटल के सारे रूम्स बुक हो चुके हैं। यूमी होटल स्टाफ से कहती भी कि उससे अपनी रूम की बुकिंग कैंसिल करनी है, पर तभी होटल स्टाफ यूमी को बताती कि अगर इस समय उसने अपना रूम कैंसिल किया तो उसे रिफंड कुछ भी नहीं मिलेगा। अब रूम का प्राइस बहुत ही ज्यादा हाई था और यूमी का कंजूस सेल उसे इस बात की इजाजत नहीं दे रहा था कि वो इतने सारे पैसों में आग लगा दे। अपने कंजूस सेल की बात मानते हुए यूमी होटल स्टाफ से कहती कि उसे अपनी रूम की बुकिंग कैंसिल नहीं करनी है।
Yumi को इतनी परेशानी में देखते हुए सभी cells डिसाइड करते हैं कि वो लोग अनजान होने का दिखावा करेंगे, जैसे कि उन्हें पता ही नहीं था कि इस रूम में ग्लास बाथरूम है। होटल में चेक इन करने के बाद Yumi और वोंगू जैसे ही अपने होटल रूम में जाते हैं, वोंगू की नजर उस ग्लास बाथरूम पर पड़ती है। Yumi इस बात से अनजान होने की बहुत अच्छी एक्टिंग करती है और वोंगू उसकी बातों में आ भी जाता है। साथ ही साथ Yumi वोंगू को ये भी समझाने की कोशिश करती है कि जो हो गया सो हो गया, अब उन्हें इस ओशन व्यू के मजे लेने चाहिए। वोंगू Yumi की बातों को मान लेता है और Yumi ओशन व्यू एंजॉय करने लगती है। पर कुछ ही सेकंड्स बाद Yumi नोटिस करती कि वोंगू कमरे में नहीं है। Yumi हड़बड़ाते हुए वोंगू को कॉल करती तो वो Yumi को बताता है कि वो होटल स्टाफ से इस लापरवाही की शिकायत करने जा रहा है। कॉल पर Yumi वोंगू को रोकने की कोशिश भी करती है, पर वोंगू रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। थक हार कर Yumi भी उसी होटल स्टाफ के पास पहुंचने की कोशिश करती है जिससे कि Yumi ने रूम बुक करने के लिए बात की थी। दूसरी ओर होटल स्टाफ वोंगू को Yumi की फोन रिकॉर्डिंग सुनाते हैं, जिसमें कि Yumi ने साफ साफ कहा था कि उसे ग्लास बाथरूम चाहिए जिसमें कि डबल बेड हो और साथ ही साथ ओशन व्यू भी। पर इससे पहले कि वोंगू वो रिकॉर्डिंग सुन पाता, Yumi वहां पर आकर वोंगू से कहती है कि उसी ने ग्लास बाथरूम वाला रूम बुक किया है। वोंगू हैरान होते हुए Yumi की बातें मान लेता है और वो लोग वहां से जाने लगते हैं। पर तभी ही वोंगू के हाथ से कीबोर्ड पर कुछ फाइल्स गिर जाती है और कंप्यूटर में वो रिकॉर्डिंग प्ले हो जाती है।
없어요. 저 통유리 욕실 좋아해요. 통유리 욕실 저 주세요, 제발.
ये बात सुनते ही वोंगू Yumi को सवाल भरी नजरों से देखने लगता है। स्टाफ रूम से बाहर आकर Yumi वोंगू से कहती है कि उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं था। वोंगू भी Yumi की बात मानकर उससे कुछ नहीं कहता। वोंगू बहुत अच्छी तरीके से समझ रहा था कि Yumi को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। वोंगू Yumi का मूड ठीक करने की कोशिश भी करता है, पर Yumi हर बात पर ऑफेंड ही हो रही थी। Yumi वोंगू से कहती भी कि उसी ने तो Yumi को कहा था कि वोंगू को डबल बेड वाला रूम चाहिए जिसमें कि ओशन व्यू हो, और ग्लास बाथरूम वाला रूम इकलौता ऐसा रूम था जिसमें ये दोनों चीजें अवेलेबल थी। तो इन्हीं चीजों को देखते हुए Yumi ने वो रूम बुक कर लिया। वोंगू को Yumi की ये बातें प्यारी लगती है और वो इन बातों पर स्माइल करने लगता है, पर Yumi फिर से इन बातों पर ऑफेंड हो जाती है और गुस्से में वोंगू से कहती है कि उस दिन जब मेरे घर तुम आए थे तब तुम्हारा पेट खराब हो गया था, तब मैं ऐसे हंसी थी क्या तुम पर। Yumi की ये बात सुनकर वोंगू को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वोंगू सिटी में तो गुस्से का महाराजा भी आ जाता है। वोंगू का वर्क सेल एंगर सेल को समझाने की कोशिश भी करता है कि Yumi ने ये सब जो कुछ भी कहा वो सब गुस्से और नादानी में था, उसका ऐसा बोलने का कोई मतलब और इंटेंशन नहीं था। पर एंगर सेल ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं था। गुस्से में वोंगू भी Yumi से कहता है कि अगर ऐसी बात है तो उन्हें अभी इस ट्रिप को कैंसिल करके घर चलना चाहिए। Yumi भी तेवर दिखाते हुए वोंगू से कहती है कि अगर वोंगू यही चाहता है तो यही सही। रूम कैंसिल होने वाली बात से संस्कारी सेल के अलावा बाकी सभी cells दुखी थे। घर लौटते वक्त बीच रास्ते में Yumi को याद आता है कि वो दोनों अपनी बैग्स होटल रूम में ही भूल गए हैं। वोंगू और यूमी वापस होटल जाते हैं और वोंगू यूमी से कहता है कि जब तक कि वो अपने रूम के रिजर्वेशंस कैंसिल कर रहा है, यूमी को जाकर उनके बैग्स लेकर आना चाहिए। यूमी और वोंगू दोनों ही नहीं चाहते थे कि वो दोनों इस ट्रिप को ऐसे एंड करे, पर उन दोनों की ही ईगो बीच में आ रही थी। यूमी जैसे ही बैग्स लेकर लिफ्ट के पास आती है, वो देखती कि लिफ्ट के अंदर से वोंगू आ रहा है। वोंगू को लिफ्ट से बाहर आता देख यूमी उससे पूछती है कि क्या तुमने रूम की बुकिंग्स कैंसिल कर दी। वोंगू यूमी से कहता है कि वो इस बारे में यूमी से पूछना चाहता है कि क्या वो सच में घर जाना चाहती है। वोंगू के इस सवाल पर यूमी उससे कहती है कि इस रूम का पूरा खर्चा वोंगू ने उठाया, तो वोंगू को ही डिसाइड करना चाहिए कि उन्हें इस ट्रिप को कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं। लिफ्ट का दरवाजा खुलता है और यूमी बैग्स लेकर जैसे ही अंदर जाने वाली होती है, वोंगू उसे रोक लेता है और उससे कहता है कि उसे ये रूम की बुकिंग कैंसिल नहीं करनी क्योंकि उसे भी ग्लास बाथरूम पसंद है। ये बात सुनते ही संस्कारी सेल फिर से नखरे दिखाने लगती है, पर तभी लस्ट सेल और इमोशन सेल संस्कारी सेल को मारकर भगा देते हैं। वोंगू सिटी में भी एंगर सेल को बंदी बना लिया जाता है। यूमी और वोंगू अपने रूम में मेकआउट करते हुए आते हैं और इसी सीन के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। Thank you so much everyone for watching this video till the end. If you like this video, please share it with your friends and family. And don't forget to like and subscribe. See you in the next episode. Till then, please take care of yourself. See ya.